नमस्कार दोस्तों मैं हूं रिचा सिना एक भिहरन और मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है तो दोस्तों कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स में जैमाता दे लिग दीजे माता रानी आप सभी की सारी मनोकामनाय पूर्ण करें दोस्तों अश्विन मा के कृष्ण पक्ष की एकादशी को इंद्रा एकादशी कहते हैं और इस व्रत का पित्र पक्ष में पढ़ने की वजह से अत्य ठीक महत्रू बताया गया है तो दोस्तों इस साल ये व्रत किया जाएगा 13 सेप्टमबर रविवार के दिन तो आज हम बात क करेंगे कि इंद्रा एकादशी व्रत का महात्म में क्या है पूजा की विधी क्या है साथी एकादशी व्रत के नियम क्या है इस दिन कौन से काम आपको भूल के भी नहीं करने चाहिए एकादशी तिथी कब से कब तक रहे कि पारण का शुब महुट क्या है साथी दोस्तों अगर आपके नहीं कारणों से इंद्रा एकादशी का वृत नहीं कर पाते हैं, तो भी अपने पित्रों के मुक्ति के लिए उनका आशिर्वात सदा परिवार पे बना रहे और घर में सुक सम्रिधी की वृत्धी हो, भगवान विश्णु और माता लक्षमी की कृपा प्राप जो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर दीजेगा और परिवार जनों के साथ दोस्तों के साथ शेर कीजेगा ताकि वो भी इसका लाब उठा सके दोस्तों हिंदू पांच जांग के अनुसार अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को इंद्रा एकादशी का व वे उनके निमित करता है उनके पित्रों को इसके फल सुरूप मोक्ष की प्राप्ति होती है और इस एकादशी व्रत के प्रभाव से व्रती को भी संसार में समस्त सुखों की प्राप्ति होती है और मृत्यों के पश्चात मोक्ष की प्राप्ति होती है तो दोस्तों अगर आ इकादशी का वृत करना चाहते हैं तो आपको एकादशी के एक दिन पहले से अर्था दश्मी तिथी से ही वृत के नियमों का पालन करना होता है दश्मी तिथीज से कोही सर्ध होंके नहाले शुद हो जाए अपने आच्रण को पवित्र रखें सात्विक भोजन करे, मानसाहार, तामसिक भोजन लेसन प्याश का त्याग करे, साथी दश्मितिथी से ही सभी को चावल का त्याग करना चाहिए, किसे भी प्रकार की नशे की पदार्थ का इस दिन सेवन ना करे, साथी ब्रह्मचरे का पालन करे, अपने आचरन को सात्विक र रात में सोने से पहले अच्छी तरीके से दातून या ब्रश कर ले। सोते वक्त भगवान विश्णु का ध्यान करते हुए अगले दिन एकादिशी व्रत करने का संकल्प मन में करते हुए सोए। अब जिस दिन एकादिशी का व्रत है उस दिन सुबह सवेरे जल्दी उठे सनानादी से निवरित हो के साफ सुक्ष बस्तरों दारन करे। इस दिन विदिवत पुजा अर्चना करनी चाहिए, एक चौकी पर पीला कपड़ा बिछाए, उस पर भगवान विश्नु और माता लक्ष्मी की मूर्थिया प्रतिमा स्थापित करें, उसके बाद भगवान से अपने घर में पधारने की विनिती करें, प्रार्थना करें, और उसके बाद भगवान विश्नु माता लक्ष्मी की मूर्थि हो या फोटो हो, उनको पंचामरित सस्नान कराएं, फिर शुथ जल सस्नान कराएं, फिर टीका, चंदन, हल्दी, कुम-कुम अर्पित करें, साथ ही पुश्प और पुश्प माला अर्पित करें, भगवान को भो वर्ष्य त्यार कर लें, गाय के कच्चे दूद में दही, शुद्ध घी, शहद और शक्रमिला के पंचामरित त्यार हो जाती है, इसी से भगवान विश्नु और माता लक्ष्मी को स्नान कराएं, भगवान विश्नु की पूजा में तुलसी पत्र का उप्योग जरूर करें एकादशी के दिन तुलसी नहीं तोड़ी जाती, तो तुलसी एक दिन पहले ही तोड़ के रख लें, साथ ही कोशिश करें कि भगवान विश्नु की पूजा में जितनी भी सामगरियों का उप्योग करें, वो पीले रंग के हों, जैसे कि पीले रंग के वस्त्र, पीले पु पित्रों की मुक्ति के लिए किया जाता है, तो इस दिन पित्रों के मुक्ति के लिए उनके निमित भगवान विश्नु के मंदर ओम नमो भगवति वासुदेवाय का यथा संभ जप आवश करें, उसका पुर्णफल अपनी पित्रों को अर्पित करें और अगर संभव हो त प्रुस्ष्ट का पाइध करें, या फिर किसी योगिबरामन से करवाएं, या फिर आप सिर्फ गीता के सात्वे अध्यायेका भी पाइध कर सकते हैं, जिसको की पित्रों के मुक्ती के लिए सरवुत्त माना जाता है। दोस्तों इकादिशी की तिथी माता लक्षमी को भी अधिन्त प्रिये होती हैं, तो इस दिन माता लक्षमी की कृपा प्राप्ती के लिए घर में सुक समरित्थी की वृत्थी के लिए मालक्षमी के मंत्रों का जब करें, श्रिश शुक्त का पाठ करें, पुरुश शुक्त का पाठ करें आपको एक मालक्षमी का मंत्र बता देती हूँ इसका कमल गटे की माला से कम से कम 108 बार जब अवशे करें यह मंत्र है एक बार और बता देती हूँ दोस्तो इस मंत्र का जब यदि आप एकादशी तिती से प्रारंब करके प्रती दिन कम से कम 108 बार करते हैं तो आर्थिक समस्याई समाप्त होती है घर में सुक्सम रिद्धी की वृद्धी होती है मालक्षमी की कृपा प्राप्ती होती है पूजा अर्चना के परश्चात आरती करें और इस प्रकार से पूजा करने के परश्चात आपको सारे दिन जो है फलाहार करना है आप भगवान विश्णू का नाम लेते रहें, अपने आच्रन को पवित्र रखें, शाम के समय आपको पुना भगवान विश्णू की आरती करनी है, उन्हें भोगर्पित करना है, एक आदशी में दोस्तों रात्री चागरन का भी बहुत ही महत्वे बताया गया है, तो हो सके तो रात्री चागरन करें, भजन की एकतन करते रहें, भगवान का नाम लेते रहें, मंतरों का जब करते रहें और द्वादशी तीथी को भी सुबह सवेरी जल्दी उठके स्नानादी से निवरित हो करके भगवान विष्णों की विदिवत पुजा करें और चोकि इंद्रा एकादशी पित्र पक्ष में आती है तो इस दिन अपने पित्रों के निमित दान अवश्य करें किसी गरीब को जरूरत मंद को जो है आप अनाज वस्त्र फल या फिर ये सब संभव नहीं है तो कुछ पैसे दक्षिणाही दान करें ब्रामन और गरीबों को भोजन कराएं और उसके बाद आप स्वेम भी भोजन करें साथ ही दोस्तों पित्रों की मोक्ष प्राप्ति के लिए इस दिन संभव हो तो एक छोटा सा उपाई सरूर करें इस उपाई को आप सर्व पित्री आमवस्या के भी दिन कर सकते हैं या फिर अपने पित्रों के मृत्यू तिथी के भी दिन कर सकते हैं इस दिन करना क्या है आ उस रोटी के चार टुकड़े कर ले चारों टुकड़े पर कुछ मीठा रखे शकर चीनी गुड या फिर खीर रखते हैं तो अतियुत्तम हैं इसके बाद अपने घर के दक्षिन दिशा में एक चौकिस थापित करें उसके उपर कपड़ा बिचा के अपने पित्रों के फोटो करें और उनसे इसको भोग लगाने की प्रार्थना करें कोई गलती हुई हो उसके लिए अपने पित्रों से शमा मांगे और उनसे आशिरवाद बनाए रखने की प्रार्थना करें और उसके बाद आप एक टुकड़ा किसी गाए को खिला दे एक टुकड़ा कुट्टे को ख और साथी एक टुकड़ा जो है वो किसी गरीब को भिखारी को दे दे या फिर पीपल के पेड़ के नीचे रख दे या दोस्तों यह उपाय पित्रों की कृपा प्राप्ति के लिए अत्यंत अच्छूग बताया गया है इस उपाय को आप हर महीने में आने वाली आममस्या को भ चानती होती है और घर में सुक सम्रिद्धी की वृद्धी और संकटों का नाश होता है दोस्तों अम इंद्रा एकादिशी की तिथी और पारण महुर्थ जान लेते हैं इंद्रा एकादिशी का व्रत अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की एकादिशी तिथी को किया जाता है जो कि इस साल अर्था 2020 में किया जाएगा 13 सेप्टमबर रवीवार के दिन एक आदशी दिथी प्रारंब हो जाएगी 13 सेप्टमबर को सुबह के 4 बज के 13 मिनट से और ये रहेगी 14 सेप्टमबर के सुबह के 3 बज के 16 मिनट और पारंग का शुब महोर तो होगा 14 सेप्टमबर को दोपहर के 1 बज के 31 मिनट से शाम के 4 बजे तक के बीच में और दोस्तो हरी वासर समापत हो जाएगा सुबह के 8 बज के 49 मिनट पे उमीद है दोस्तो आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजी परिवार जनों के साथ दोस्तों के साथ शेर जरूर कीजेगा और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक सुष्थ रहिए सुरक्षित रहिए और अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए जय माता दे